स्वागत है आप सभी लोगों का review sheview पे। एंड आज से मैं एक नई सीरीज शुरू कर रहा हूँ। It will be called weekly tech check. So आज ये पहला एपिसोड है, आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत है। बेसिकली मैं आपको न्यूज़ देने वाला हूँ LAPTOP से रिलेटेड, टी डब्ल्यू से रिलेटेड, एंड ये हफ्ते में मैं एक ही दिन लेकर आऊँगा, that is on Sundays. ठीक है, सो जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं। एंड आप पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर दो यार। सो आज की वीडियो में जो सबसे पहली न्यूज़ है वो आती है एसूस की तरफ से। Asus Rog Zephyrus M16 launch होने वाला है 11 तारीख को, 11 मई को। एंड इस LAPTOP में जो आपको सीपीयू मिलने वाला है ना दोस्तों, वो आज तक शायद अभी तक किसी भी LAPTOP में यूज़ नहीं किया गया है। वो है 11 जेन, लेकिन किसका 11 जेन? आई नाइन का 11 जेन। I nine eleven nine double zero H का इसमें सी पी यू देखने के लिए मिल जाएगा। RTX 3070 के साथ आ रहा है, थर्टी टू जी बी की रैम है एंड आपको 165 हर्ट्ज़ तक का रिफ्रेश रेट मिलने वाला है इसके डिस्प्ले में। सो बेसिकली ये एक 16 इंच का पैनल रहने वाला है, बट ये एक गेमिंग नोटबुक LAPTOP है। एंड जो इसके स्पेक्स हैं ऑन पेपर अभी तक जितना भी मैंने पढ़ा बहुत कमाल के हैं, but I am dead sure कि इसकी जो प्राइस होगी वो भी बहुत कमाल की होगी। मतलब मेरे जैसे कुछ लोग अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। ठीक है, सो ये LAPTOP बहुत मस्त है। लाइक जैसे भी टेक एंथुजियास्ट होते हैं इस LAPTOP को देख के डेफिनेटली खुश होंगे। एंड मुझे भी इस LAPTOP के एटलीस्ट, अ, जो बेंचमार्क स्कोर्स हैं वही मालूम चल जाएंगे, तो मेरी आत्मा को मतलब शांति मिल जाएगी कि चलो बढ़िया है, ये सारी चीज़ें तो पता चल गई इस LAPTOP के बारे में, क्योंकि रियल लाइफ में मैं लाके तो यूज़ कर नहीं पाऊँगा। जो बाकी रिव्यूअर्स हैं वो लोग कर लेंगे, हम देख के खुश हो जाएंगे। आपको मैं कम्युनिटी पोस्ट में बता दूंगा कि क्या परफॉर्मेंस है, थर्मल वगैरह कैसी है। ठीक है, अब बढ़ते हैं दूसरे न्यूज़ की तरफ। ये आता है एप्पल की तरफ से। एप्पल एयरपॉड्स प्रो जो आते हैं उसकी प्रोडक्शन को एप्पल ने कम कर दिया, कट डाउन कर दिया। उसका रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि जितने भी आईफोन यूज़र्स हैं मैक्सिमम वो एयरपॉड्स प्रो नहीं खरीद रहे हैं, वो चीपर ऑप्शंस के पास जा रहे हैं। एंड ये बहुत ही ज़्यादा मतलब ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि कम प्राइस में आजकल जो टी डब्ल्यू एस आ रहे हैं कमाल के हैं, स्पेशली जो ओप्पो के हैं या रियलमी के हैं या वन प्लस के हैं, बहुत ही अच्छे टी डब्ल्यू एस लॉन्च कर रहे हैं। सो, बहुत सारे लोग हैं जो एयरपॉड्स प्रो ना खरीद के ये सारे टी डब्ल्यू एस खरीदते हैं। एंड इस बात से मैं बहुत ज़्यादा एग्री करता हूँ, क्योंकि मैं इस चैनल पे टी डब्ल्यू एस के वीडियोस बहुत सारे बनाता हूँ एंड बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आके बोलते हैं हम आईफोन यूज़र हैं लेकिन हमको एयरपॉड्स प्रो नहीं चाहिए, आपको हमको 5000 में टी डब्ल्यू एस बताओ। सो, इससे मुझे मालूम चल जाता है, इससे एक आइडिया लगता है कि जितने भी आईफोन यूज़र्स हैं वो एक्चुअली में चीपर ऑप्शंस को एक्सप्लोर कर रहे हैं, जो कि अच्छी बात है। अगली जो खबर है वो भी एप्पल की तरफ से आ रही है एंड एयरपॉड्स 3 शायद लॉन्च हो सकते हैं इस महीने, क्योंकि अभी हाई फिडिलिटी जो, अ, स्टीरियो वगैरह है या फिर कह सकते हो हाई फिडिलिटी म्यूज़िक जो है वो इंट्रोड्यूस करने वाली है स्पॉटिफाई। एंड इसी के चलते एप्पल भी अपने एप्पल म्यूज़िक में ये चीज़ इंप्लीमेंट करेगी, मतलब हाई फाई म्यूज़िक जो बोला जाता है, जो कि सीडी की क्वालिटी की म्यूज़िक आपको देती है, बेसिकली वो इंट्रोड्यूस करने वाली है एप्पल भी। एंड इसी के साथ यही खबर मिल रही है कि जिस दिन ये लॉन्च होगा, लॉन्च इवेंट में शायद एयरपॉड्स 3 भी लॉन्च हो। खैर ये रूमर्स हैं, मैं ज़्यादा श्योर नहीं हूँ इस चीज़ को लेके, so I don't know, but शायद हो सकता है, शायद नहीं हो सकता है, होगा तो हमें पता चल जाएगा। अगली जो खबर है वो है इंटेल की तरफ से। इंटेल एल्डर लेक प्रोसेसर पे काम कर रही है। बेसिकली जो LAPTOP का जितना भी मार्केट है, हम सबको शायद ऐसा लगे कि राइजन ने पकड़ बनाई हुई है, बट गलत है। इंटेल अभी भी LAPTOP के मार्केट में नंबर वन है। लाइक इंटेल के लैपटॉप्स बहुत ज़्यादा बिकते हैं, लाइक जिसमें इंटेल के सी पी यूज़ मौजूद हैं। बट जो डेस्कटॉप का मार्केट है वहाँ पे राइजन के जो जेन थ्री फाइव थाउजेंड सीरीज़ है वो बहुत ही कड़ी टक्कर देते हैं डेस्कटॉप में। मतलब डेस्कटॉप का जो मार्केट है वहाँ पे इंटेल को बहुत ही तगड़ी टक्कर मिलती है राइजन से, एंड अभी भी काफ़ी तगड़ी टक्कर मिल रही है। लेकिन इंटेल अभी क्या कर रहा है, इस टक्कर को थोड़ा कम करने के लिए, अपनी पोजीशन एकदम स्ट्रांग बनाने के लिए एल्डर लेक जो आर्किटेक्चर है उस पर काम कर रहा है। एंड ये एक दस नैनोमीटर का चिप रहने वाला है जिसमें आपको सोलह कोर मिल सकते हैं, लाइक आठ पावर कोर मतलब जो परफॉर्मेंस कोर होते हैं, एंड आठ एफिशिएंट कोर जो पावर एफिशिएंट कोर्स हैं। तो सोलह कोर का ये सीपीयू रहने वाला है। एंड जो रॉकेट एस करके इनका सीपीयू है अभी, जो भी रॉकेट एस आर्किटेक्चर पे बेस्ड जितने भी प्रोसेसर हैं वो मिक्स रिव्यूज़ के साथ आए हैं। सो इंटेल बहुत ज़्यादा एडवांसमेंट करना चाहता है अपने इस एल्डर लेक सीपीयू के साथ, सो that जो आपको डेस्कटॉप में प्रोसेसर देखने के लिए मिलेगा वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल मिलेगा। खैर ये भी शायद महंगे ही होने वाले हैं, सो I don't know इनको अफोर्ड करना कितना ईजी होगा कितना नहीं होगा। लेकिन ये जो प्रोसेसर है वो एम वन चिप को मद्देनज़र में रख के बनाया गया है, क्योंकि एम वन चिप बहुत ही रेवोल्यूशनरी चिप है एप्पल की तरफ से, एंड इंटेल भी चाहते हैं कि वो भी ऐसे चिप्स निकालें जो आप मोबाइल फ़ोन्स में भी यूज़ कर सकते हो या फिर आप लैपटॉप्स में भी यूज़ कर सकते हो एंड डेस्कटॉप में भी यूज़ कर सकते हो। एंड वो बहुत ही छोटे चिप्स हैं बट काफ़ी ज़्यादा पावरफुल चिप्स हैं जो कम पावर में आपको ज़्यादा परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेंगे। सो लेट्स सी क्या आता है, कब आता है, कितने पैसे पे आता है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों अगली जो खबर है वो आ रही है एसर की तरफ से। acer spin 7 का रिफ्रेश वर्जन आ गया है एंड ये फाइव जी एनेबल्ड LAPTOP होगा एंड इसमें आपको स्नैपड्रैगन का एस ओ सी मिलेगा, स्नैपड्रैगन एट सी एक्स, एंड ये एक आठ कोर का सी पी यू रहने वाला है एंड इसकी जो पावर एफिशिएंसी है वो बहुत ही ज़्यादा हाई है। सो कंपनी ये क्लेम कर रही है कि आपको ट्वेंटी नाइन आवर्स तक का बैटरी बैकअप मिलेगा। अगर ट्वेंटी नाइन आवर्स भी नहीं, अगर twenty four hours, twenty five hours तक भी ये LAPTOP चल जाता है ना, तो इससे बेटर बैटरी बैकअप वाला LAPTOP अभी मार्केट में नहीं होगा। बट लेट्स सी किस प्राइस पे लॉन्च होता है, क्योंकि एसर जो है प्रीमियम लैपटॉप्स बनाता है एंड ये उन प्रीमियम लैपटॉप्स में से एक है। मेटल बॉडी मिलने वाली है, टच डिस्प्ले है, 360 फ्लिप मिल जाता है आपको, फोर जी फाइव जी दोनों मिल जाते हैं आपको। प्लस इसमें आपको ज़्यादा सिक्योरिटी वगैरह भी मिलती है क्योंकि प्रीमियम LAPTOP है। एंड जो प्राइस है वो भी प्रीमियम है, एक लाख बीस हज़ार एटलीस्ट तो होगा इस LAPTOP का जो प्राइस है। बट देखने की बात ये रहेगी कि ये परफॉर्म कैसा करता है एंड बैटरी बैकअप सही में उस परफॉर्मेंस के साथ कितनी प्रोवाइड करता है। आप खैर क्या एक्साइटेड हो या नहीं बताओ कमेंट सेक्शन में। एंड acer spin 7 जो एग्जिस्टिंग मॉडल है उसका मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके चेकआउट कर लेना। सो, दोस्तों अगली जो खबर है, ये खबर वैसे थोड़ी बासी हो चुकी है, काफ़ी लोगों को मालूम होगा। HP OMEN का RTX 3070 model launch हो चुका है एंड मैं लिंक दे रहा हूँ नीचे, जाके बस चेक करो यार, एक बार एक बार जाके चेक करो क्या स्पेक्स हैं, ठीक है। मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा। दोस्तों ये जो LAPTOP है उसके स्पेक्स इतने कमाल के हैं, मतलब बहुत ही बेमिसाल LAPTOP है ये ऑन पेपर, क्योंकि अभी तक ज़्यादा लोगों ने इसको ट्राई किया नहीं है। लास्ट ईयर जो HP OMEN आए थे वो बहुत ही ज़्यादा सुपर डुपर हिट रहे, क्योंकि उनकी थर्मल्स मस्त थी एंड परफॉर्मेंस भी मस्त थी। अगर इस LAPTOP में भी सेम चीज़ आती है ना, तो ये LAPTOP भी हॉट केक्स की तरह बिक जाएंगे जैसे लास्ट ईयर बिके थे। बट HP को थोड़ा शायद घमंड आ गया होगा कि नहीं हमारा LAPTOP तो मस्त बिक रहा है, हम किसी भी प्राइस पे लॉन्च कर देंगे। अगर ऐसा होता है तो लोग दूसरे ऑप्शंस को एक्सप्लोर ज़रूर करेंगे, लाइक एसर प्रेडेटर हीलियोस का भी मॉडल 3070 वाला लॉन्च हो चुका है। एंड उसके बाद अभी हाल ही में जस्ट F15 dash जो Asus की तरफ से आता है उसमें भी आपको 3070 RTX मिल जाएगा। एंड उसका भी जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। I guess 1.5 लाख के आसपास का LAPTOP है, बट कमाल का LAPTOP है, एक नोटबुक गेमिंग LAPTOP है एंड सिर्फ 2 kg का LAPTOP है, बट काफ़ी तगड़े स्पेक्स के साथ आ रहा है। सो, मुझे लेकिन ओमेन से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है, एटलीस्ट मतलब मैं ख़रीद तो नहीं पाऊँगा डेफिनेटली, बट एटलीस्ट मैं उस पर वीडियो बना पाऊँगा कि उसके बेंचमार्क्स कितने हैं, थर्मल परफॉर्मेंस वगैरह कैसी है। सो स्टे ट्यून, सब्सक्राइब करो, ठीक है। सो दोस्तों हमारी आखिरी खबर आज की वो ये है कि मैंने एक आर्टिकल में पढ़ा 82% जो प्रॉब्लम होती है लैपटॉप्स में इंडियन मार्केट में वो हार्डवेयर रिलेटेड होती है एंड सिर्फ 18% प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर रिलेटेड होती है। खैर मैंने आज तक जितने भी हार्डवेयर रिलेटेड प्रॉब्लम सुनी है उसमें से दो चीज़ें एकदम टॉप पे है। पहली चीज़ LAPTOP वाईफाई से कनेक्ट नहीं हो रहा है, दूसरी चीज़ ये है कि हमारा जो हिंज है LAPTOP का वो ख़राब हो गया। ये दो चीज़ें हैं जो मेजरली मैंने सुनी है। आपने कौन कौन सी प्रॉब्लम सुनी है अपने दोस्तों से, अपने रिलेटिव से लैपटॉप्स के ऊपर, कमेंट करके बताओ। सो दोस्तों यही थी आज की टेक न्यूज़ या कह सकते हो weekly tech episode 1 and I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। आप मेरे को कमेंट करके बताओ कि ये सीरीज़ आपको कैसी लगी, क्या हमको ये कंटिन्यू करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। एंड ये हफ्ते में एक ही दिन आएगी संडे को, सो दैट मैं आपको ज़्यादा बोर ना करूँ हर दिन एक टेक न्यूज़ दे के। एंड आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट करो, सब्सक्राइब करो नए हो तो, लाइक करो, शेयर करो, मचा दो एकदम कमेंट सेक्शन में, ठीक है। मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में। Until then, over and out.